नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 60 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो इनके सवाल इस प्रकार हैं, वर्तमान समय में ये व्यापारी हैं और इनकी हथेली क्या बता रही है, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं, सफलता, प्रगति व ग्रोथ के बारे में जानना चाहते हैं, धन लाभ के बारे में जानना चाहते हैं और आगे जीवन में किस प्रकार की उपलब्धि को प्राप्त करेंगे, किस प्रकार की तरक्की को प्राप्त करेंगे, इन तमाम विषयों पर इनको जानना है और चीज़ों को समझना है। तो आइए देखते हैं, समझने का और जानने का और पहचानने का कोशिश करते हैं कि क्या किस प्रकार की चीज़ें हैं और किस तरीके से इनके जीवन की गतिविधियां चल रही है और किस तरीके से इनकी ज़िंदगी गाड़ी चलेगी और किस प्रकार से ये जीवन में उपलब्धियों व प्रगतियों को प्राप्त कर पाएंगे। इन तमाम विषयों पर आज के वीडियो के माध्यम से हम देखने का व समझने का कोशिश करेंगे। तो अगर मैं पॉजिटिविटी की बात कर लूँ, अगर मैं ग्रोथ की बात कर लूँ, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो एक स्पष्ट नज़र आ रही है आपको भाग्य रेखा बहुत ज़बरदस्त, आगे भी फेट लाइन चल रही है। फेट लाइन इनकी तकरीबन 35 वर्ष के बाद आगे बढ़ी है। तो 35 वर्ष के बाद भाग्य रेखा का अच्छा खासा साथ मिल रहा है। 35 वर्ष के बाद भाग्य रेखा बेहतर स्थिति में है। 35 वर्ष के बाद भाग्य रेखा में बहुत ज़्यादा अच्छी स्थितियां हैं, बहुत शानदार, बहुत गजब, बहुत बेहतरीन से स्थितियां हैं जो व्यक्ति को ग्रोथ कराने में, प्रगति कराने में, धन लाभ कराने में बहुत ज़्यादा ही मदद करती है। अब इसके बाद अगर आप देखेंगे तो और भी चीज़ें समझने योग्य हैं और भी चीज़ें जानने योग्य हैं जो कि बिल्कुल आपको समझना चाहिए, जो बिल्कुल आपको जानना चाहिए। यहाँ पर आप देखोगे सूर्य रेखा बहुत ज़्यादा स्पष्ट है, सूर्य रेखा बेहतरीन है, बेहतरीन यहाँ पर से भी नजर आ रही है, बहुत स्पष्ट, बहुत आला दर्जे की सूर्य रेखा, वीनुमा आकृति के साथ सूर्य रेखा। अगर वीनुमा आकृति के साथ सूर्य रेखा हो तो ये इस बात का परिचय कराती है कि व्यक्ति अपने गुण के दम पर आगे बढ़े हैं, व्यक्ति अपने गुण के दम पर जीवन में ग्रोथ को प्राप्त किए हैं, व्यक्ति अपने गुण के दम पर सफलताओं को प्राप्त किए हैं, सफलता, ग्रोथ व प्रगति को प्राप्त करके आगे बढ़े हैं केवल और केवल अपने गुण पर, केवल और केवल अपने गुण से, क्योंकि विशेष कोई सपोर्ट मुझे दिख नहीं रहा था और विशेष कोई सपोर्ट की आपको ज़रूरत है भी नहीं, तो ज़्यादा कुछ चिंता करने की आपको आवश्यकता नहीं है और ज़्यादा कुछ परेशान होने की आपको आवश्यकता नहीं कि सूर्य रेखा ने जब वीनुमा आकृति बना लेना तो फिर ये आप मान के चल लो कि आपके लाइफ में सफलता होती है, आपके लाइफ में ग्रोथ होता है, आपके लाइफ में प्रगतियां होती हैं। अब फिर आप आगे देखोगे तो यहाँ पर ये एक ज़बरदस्त नज़र आ रही है, पूरी पुण्य रेखा बहुत गजब है। यहाँ पर सभी दो दो तीन तीन ट्रायंगल्स हैं जो कि नेगेटिविटी दूर कर रही है और जीवन में ग्रोथ को बता रही है। यहाँ पर से एक स्क्वायर है और आगे भी एक स्क्वायर दिख रहा है मुझे, यहाँ भी एक ट्रायंगल्स दिख रहे हैं, मतलब ये भी बेहतरीन ही माने जाएंगे, ये भी गजब ही माने जाएंगे, ये भी शानदार जानदार ही माने जाएंगे, जो कि व्यक्ति के जीवन में व्यक्तिगत तौर पर बड़ी सफलता का परिचय कराता है, बड़े ग्रोथ का परिचय कराता है, वह बने धन लाभ का परिचय कराता है। तो ये एक प्रकार की सकारात्मकता है जो आपके लाइफ में बड़े उन्नति व बड़े प्रगति का परिचय करा के आपको बहुत ज़्यादा ग्रोथ कराते हैं, आपको बहुत ज़्यादा प्रगति कराते हैं। क्योंकि ये तकरीबन 35 वर्ष के बाद एक्टिव था और 35 वर्ष के बाद एक से अधिक मकान बनाने का सुख से भी ये आपको नवाज रहा था। यहाँ पर एक मरकरी लाइन है जो कि धन त्रिभुज के साथ है, मतलब पैसा आता है। अगर मैं सकारात्मकता की बात कर लूँ तो ये कंप्लीट मंगल रेखा है जो कि बिल्कुल कॉमन नहीं है। यहाँ पर से आप देखेंगे कंप्लीट लाइफ लाइन है, लाइफ लाइन पर निरंतरता के साथ प्रगति की रेखा है जो कि जीवन में बड़ी बड़ी उन्नति व बड़े बड़े ग्रोथ का परिचय कराता है। यहाँ से भी आप देखोगे तो एक मत्स्य का चिन्ह है, मतलब केतु पर्वत पर अगर किसी भी तरीके से, अगर किसी भी प्रकार से मछली जैसी आकृति का निर्माण हो जाए, मत्स्य जैसी आकृति का निर्माण हो जाए, तो ये व्यक्ति के जीवन में बड़े उन्नति व बड़े ग्रोथ का परिचय तो कराता ही है। ये व्यक्ति के जीवन में बड़े धनलाभ का परिचय कराता ही कराता है। व्यक्ति के जीवन में बड़ी सफलताओं को तो बताता ही बताता है। तो इस केस में आपको बड़ी सफलता, बड़े ग्रोथ व बड़ी प्रगति तो होती ही होती है, इस बात में कोई संदेह नहीं है। आगे भी चीज़ों को थोड़ा समझ लीजिए। तो अगर आप आगे देखेंगे तो ये परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं। परोपकारी रेखा या परोपकारिता के साथ आप जीवन में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो स्पष्ट, एक स्पष्ट नजर आ रही है आपके बुद्ध, ये जीवन भाग्य रेखा, भाग्य रेखा भी कॉमन नहीं है, भाग्य रेखा भी अद्वितीय आला दर्जे की चमत्कारी है। फिर आप यहाँ पर देख लो, इधर भी जा रही है, मतलब बेहतरीन से ये भाग्य रेखा है जो कि इसको भी हम कॉमन नहीं मानेंगे, ना हम कॉमन समझेंगे। आगे आप देखेंगे लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा, बहुत समझदार, बुद्ध पे खड़ी रेखा, दिमाग बहुत तेज है, बहुत तेजी के साथ कार्य करता है। पूरे पुण्य रेखा भी बहुत ज़्यादा गजब है, तो पूरे पुण्य रेखा भी अगर आपके हाथ पर अच्छी हो, पूरे पुण्य रेखा भी अगर आपके हाथ पर स्पष्ट हो, तो ये भी आपके व्यक्तिगत जीवन में ना बड़ी उन्नति का परिचय कराती हैं। ये भी आपके व्यक्तिगत जीवन में ना बड़े ग्रोथ का भी परिचय कराते हैं, बड़े धनलाभ का भी परिचय कराते हैं। बाद बाकी अगर आप देखेंगे तो पॉजिटिविटी तो बहुत ही अच्छी थी। अब 60 वर्ष के बाद की ज़िंदगी कैसी है, जीवन रेखा से बताने का व समझाने का कोशिश करते हैं। अब देखो, हर एक व्यक्ति के हाथ पर थोड़ी बहुत नकारात्मकताएं भी रहती है, उस चीज़ का भी परिचय करना है, उस चीज़ को भी लेके चलना है। तो आप यहाँ पर देख लीजिए तो ये कंप्लीट माइंड लाइन है, ये लाइफ लाइन। इंडिपेंडेंसी बहुत जल्दी आ गई, ट्रायंगल्स थे जो नेगेटिविटी दूर कर रहे, मंगल रेखा बहुत शानदार, बहुत गजब। फिर आप देखोगे तकरीबन 21-22 साल से ही बहुत ज़्यादा ग्रोथ के योग है, बहुत ज़्यादा प्रगति व तरक्की का योग है और लाइफ लाइन बहुत ज़्यादा अच्छी है। कंटिन्यूटी के साथ प्रोग्रेस लाइन चल रही है, मतलब व्यक्ति के जीवन में निरंतरता के साथ ग्रोथ, लग्जरियस लाइफ के योग बने हैं। मनी मैनेजमेंट की लाइन्स अच्छी है, पैसा आता है, धन को लेकर दिक्कत नहीं, शुक्र मंगल बढ़िया है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी, कंफर्टेबिलिटी में बिल्कुल भी किसी भी तरीके से दिक्कत नहीं है।
थोड़े बहुत टेंशन के लाइन है, बहुत ज़्यादा भी नहीं। फिर आप यहाँ पर देखोगे शुक्र मंगल प्रिय है तो कंफर्टेबल लाइफ रहती है, यवा आकृति जब भी सपोर्ट चाहिए मिल जाएगा। डिजायर्स के अच्छे लाइन है, महत्वाकांक्षी है, बेहतरीन थंब है तो व्यक्तित्व शानदार। थोड़े बहुत टेंशन के लाइन है। शुक्र ये आपका जो थंब है ना, ये आपका बहुत स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है। मतलब जातक का जो व्यक्तित्व होता है ना, ये बहुत ज़्यादा शानदार होता है, बहुत ज़्यादा गजब होता है। अच्छे शानदार जानदार व्यक्तित्व के साथ आप आगे बढ़ते हैं, जीवन में ग्रोथ करते हैं। समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे समझदार हैं, फिंगर पर करी रेखा इंडिकेट कर रही है। दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं, दिल में कोई किंतु परंतु नहीं। ये टेंड करी अच्छी धार्मिक आस्था। सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फ़र्स्ट फ्रेंस तक है। तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल है। वाक पटुता भी जो होती है ना, ये बड़ी अच्छी होती है, बड़ी कमाल की होती है। वाक पटुता में भी कहीं कोई दिक्कत नहीं है, चीज़ों को समझने की, चीज़ों को जानने की, चीज़ों को देखने की बड़ी अच्छी क्षमता है और चीज़ों को आप बिल्कुल अच्छे तरीके से समझते हैं, चीज़ों को बिल्कुल आप अच्छे तरीके से जानते हैं और पहचानते हैं और जीवन में बड़े उन्नति व बड़े ग्रोथ को भी प्राप्त करते हैं, इस बात में भी कोई संदेह नहीं है। तो ये चीज़ आपने देख लिया, ये चीज़ आपने समझ लिया, जान लिया। अब इसके उपरांत और भी चीज़ें हैं जिनको समझना चाहिए आपको, जिनको बिल्कुल देखना चाहिए ताकि आप जीवन पर ज़्यादा उन्नति व ज़्यादा प्रगति को प्राप्त कर पाएँ। तो फिर आप देखेंगे तो यहाँ पर परोपकारी रेखा है, बट थोड़ा सा बृहस्पति हल्का डाउन स्थिति में नजर आ रहा है। तो बृहस्पति कभी भी थोड़ा डाउन स्थिति में लिखे तो ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स को बताता है, ये कहीं ना कहीं समस्याओं को दिखाता है, ये कहीं ना कहीं चीज़ों को समझाने का प्रयास करता है कि आपके जीवन से कुछ कुछ परेशानी व तनाव आ सकते हैं। बट आप देखोगे हृदय रेखा भी काफ़ी अच्छी स्ट्रांग हृदय के मालिक भी हैं। विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करते हैं। ये भाग्य रेखा बहुत ऑथेंटिक नहीं थी, इसलिए कह सकते हैं इस बुध रेखा का बहुत ही अच्छा परिणाम नहीं मिला। अगर इस बुध रेखा का अच्छा परिणाम मिलता तो आपको जीवन में नई उपलब्धि व नई प्रगति को प्राप्त करने में ज़्यादा दिक्कतें नहीं आती, ज़्यादा परेशानी व तनाव नहीं आता। अब इसके बाद थोड़ा सा और आगे देख लीजिए, थोड़ा सा और चीज़ों को समझ लीजिए जो कि बिल्कुल समझने योग्य है, चीज़ें जानने योग्य है। तो आप देखेंगे तो यहाँ पर ये तकरीबन 35 वर्ष के बाद ना चमत्कार हुए, तो आपके जीवन पर भी 35 वर्ष के बाद चमत्कार हुए होंगे। दो दो तीन तीन ट्रायंगल्स है, आगे भी फेट लाइन बहुत ज़्यादा अच्छी है, फेट लाइन में किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत नहीं है। भाग्य रेखा बहुत ज़्यादा शानदार, बहुत ज़्यादा गजब और बहुत ज़्यादा बेहतरीन नज़र आ रही है मुझे। इस प्रकार की भाग्य रेखा हो तो फिर लाइफ में कहाँ प्रॉब्लम है, इस प्रकार की भाग्य रेखा हो तो फिर जीवन में कहाँ दिक्कतें हैं। लाइफ बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, लाइफ बहुत ज़्यादा शानदार रहता है। फिर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक स्पष्ट दिख रही है मुझे ज़बरदस्त ये गजब की पूरे पुण्य रेखा इधर भी नज़र आ रही है मुझे बेहतरीन। यहाँ से भी ट्रायंगल्स हैं जो बिल्कुल नेगेटिविटी को नहीं इसके बाद अगर आप देखेंगे तो बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, सन मरकरी अच्छी है, तो बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, जीवन में आगे बढ़ते हैं, प्रगति व धन लाभ को प्राप्त करते हैं। यहाँ पर ये चीज़ें भी मैं समझ पा रहा हूँ, यहाँ पर ये चीज़ें भी मैं देख पा रहा हूँ, जान पा रहा हूँ। फिर आप देखोगे तो दोनों मंगल बढ़िया है तो एनर्जी एक्सट्रीम लेवल पर होता है। एनर्जी, पराक्रम व समर्पण ये भी बहुत ज़्यादा शानदार होता है, ये भी बहुत ज़्यादा गजब होता है। तो अच्छे एनर्जी के साथ कार्य करते हैं, अच्छे समर्पण के साथ कार्य करते हैं, अच्छे धन लाभ के साथ कार्य करके अपने जीवन में बहुत ज़्यादा बड़ी प्रगति तक जाते हैं, बहुत ज़्यादा बड़े ग्रोथ तक जाते हैं। फिर आप आगे देख लीजिए थोड़ा सा, आगे थोड़ा सा चीज़ों को समझ लीजिए। तो यहाँ पर से ना कुछ लाइन्स हैं, ये लाइन्स क्या दर्शाते हैं? ये दाई दर्शाते हैं यात्रा, विदेशी दर्द से धन लाभ। चंद्रमा बढ़िया स्थिति में है तो व्यक्ति के जीवन में ग्रोथ बना रहता है, व्यक्ति के जीवन में प्रगति व धन लाभ बना रहता है। व्यक्ति अपने जीवन में अच्छी खासी प्रगति व धन लाभ व ग्रोथ को प्राप्त करके अपने लाइफ में बड़े मुकाम पर जाते हैं, इस बात में भी कोई संदेह नहीं। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर सब्सक्राइब कर दें। अगर आप व्यक्तिगत रूप से हस्तरेखा दिखाना चाहते हैं, सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।